रास्ट्री राजमार गिस्तित एक पेट्रोल पम्प के सामने मंदर की जमीन के विवाद में रविवार रात पुजारी और उसकी पत्नी को जिंदा जलाने की कोशिश के मामले में लापरवाही बरतने पर पुलिस महा निरक्षक उदैपूर रेंज प्रफुल कुमार ने देवगर थाना प्रभारी शैतान सिंग और कमली घाट चौकी प्रभारी राजुस सिंग को निलंबित कर दिया है अतिरिक पुलिस अदिक्षक शिवलाल बैरवा ने बताया कि वारदात के मुख्य शडियंत करता नरेंदर सिंग, विजैपूर सरपंच पती, हरदेव भाट और एकण्य आरोपी भवर सिंग उर्फ दिनेश को गरफतार किया गया है पुलिस ने 11 और आरोपियों को डिटेंड किया है, इनके अलावा वारदात में शामिल एक अन्य आरोपी जीतू उर्फ जितेंदर को भी हैदराबाद से गटूर से दस्तियाप किया गया है देवगर्थाना प्रभारी और कमलीघार चौकी प्रभारी को निलंबित किया गया जमीन विवाद में दंपति को जिंदा जलाने का मामला तंपति को जिंदा जलाने की कोशिश में लापरवाही बरतने पर पुलिस महाने रक्षर कुदैपुर रेंच प्रफुल कुमार ने देवगर्थाना प्रभारी शेतान सिंग और कमलीघार चौकी प्रभारी राजु सिंग को निलंबित किया